कुछ लोग हर समय complaint करते रहते हैं, अरे मैं बहुत hurt हो गया, मैं बहुत ऐसा हो गया, उसने मेरी भावनाओं का रक्षा नहीं किया, उसने मेरा सम्मान नहीं किया, उसने ऐसा नहीं किया। यानी उस संबंध में मुझे क्या मिला उसी पे ध्यान है, नहीं मिला बस प्रेम का विस्फोट हो गया। तो ये जो hurt feeling इत्यादि होती है, इसलिए क्योंकि लेने लेने का सिद्धांत है, ये लेने देने का है। और जिसने इस सिद्धांत को मिटा दिया उसको फर्क ही नहीं पड़ता कि भाई कोई हमको hurt कर ही नहीं सकता, क्या उसमें कौन सी बड़ी बात। गौरांग महाप्रभु ने कहा कि प्रेम और काम में क्या अंतर है। काम कितना गंदा शब्द है सुनने में, और सुनने में ही प्रेम कितना बढ़िया शब्द। तो उनने कहा इनका अंतर ऐसे है जैसे प्रकाश और अंधकार का। कामेर तात्पर्यो निज संभोग केवल, प्रेमे कृष्ण सुख तात्पर्यो प्रेम ते प्रबल, अतएव कामेर प्रेमेर बहुते अंतर, काम अंधम दम प्रेम निर्मल भास्कर। ये काम अंधकार के जैसा है और प्रेम उज्जवल प्रकाश के जैसा। तो प्रेम तत्व वो है जहां पर लेने की भावना न हो, मात्र देने की भावना। जब तक अपने सुख की इच्छा है अभी प्रेम के जगत में प्रवेश नहीं। और जहां अपने सुख को त्यागा, अब प्रेम के मार्ग में प्रथम कदम लिया। अब लोग तो संसार ही मांगते हैं भगवान से। सकाम भक्ति जो होती है वो जाके भगवान से संसार मांग लेते हैं। एक बार एक अरेबिया का शेख था, उसकी तमाम पत्नियां थीं। वहां से वो गया यूरोप, तो लिखा सब पत्नियों को, इकतीस रानियां थीं उसकी, कि क्या चाहिए, मैं यूरोप से क्या लाऊं तुम्हारे लिए। एक ने कहा हमारे लिए ये कॉस्मेटिक लाइए, एक ने कहा कि ये अंगूठी लाइए, सब अपना अपना रिक्वेस्ट भेज दिए। जो सबसे छोटी रानी थी उसने एक लिख दिया और एक लिख के भेज दिया।
तो राजा वापस आया, सब सामग्री इकट्ठी करके सब रानियों को बांट दिया, लेकिन पर्ची लेकर सबसे छोटी रानी के कमरे में स्वयं पहुंचा और कहा कि मुझे समझ में नहीं आए, एक तुमने क्या लिखा? रानी ने कहा मेरा मतलब था मुझे आप चाहिए और आप मिल गए, आप स्वयं आ गए यहाँ पे, बाकियों को तो सामान भेज दिए। तो ऐसे ही हमको संसार चाहिए या भगवान चाहिए, ये डिसाइड कर ले। तो जब डिसाइड कर लिया कि भाई अब तो हमको भगवान चाहिए, तो फिर उसमें निष्काम प्रेम चाहिए। वो गौरांग महाप्रभु ने कहा है कि भुक्ति मुक्ति सिद्धि कामी सकले अशांत, कृष्ण भक्त निष्काम सदैव शांत। अशांति क्यों होती है? एनालाइज करें। हम लोग तो दूसरों को दोष देते रहते, तो स्वामी जी उसके कारण मुझे अशांति हो रही। अशांति का एक ही कारण होता है, हमारे अंदर की कामनाएं। अगर कामनाएं नहीं है तो अशांति हो ही नहीं सकती, तब तो फिर जाही विधि राखे राम ताही विधि रहिए। तो प्रेम कौन सा है जो अकारण हो और उसके अतिरिक्त सकारण, ये तो सभी लोग प्रेम करते हैं संसार। देखो उसकी आवाज कितनी अच्छी है, अब उससे प्रेम हो गया। कल उसकी आवाज खराब हो गई तो प्रेम भी गड़बड़ हो गया। वो एक नवविवाहित स्त्री पति, तो पति पत्नी से बहुत प्रेम करता था। पत्नी ने कहा, पतिदेव मैं जब बूढ़ी हो जाऊंगी तब भी आप मुझसे ऐसे ही प्रेम करेंगे क्या? पति ने कहा, तुम बूढ़ी हो जाओगी, तुम्हारे माँ के जैसी दिखने तो लग जाओगी क्या, फिर मैं प्रेम नहीं करूंगा। यानी सकारण प्रेम है ना, उस प्रेम का एक कारण है। तो अकारण प्रेम, आविर्भाव दिनेन येन गपितो हेतुस्तदीयानपि क्षीयेतापि न चापराधि विधिना नत्यानयो वर्धते। सकारण प्रेम नष्ट हो जाता।
वहां पे जहां कारण खत्म हुआ, प्रेम नष्ट हो गया। एक बड़े सेठ जी हैं, सब प्रेम कर रहे हैं, कल को सेठ जी दिवालिया हो गए, सब का प्रेम खत्म हो गया। वो सकारण प्रेम था। तो ऐसे ही भक्ति भी अगर सकारण होगी वो अप डाउन जाएगी, घटे मिटे बामा। और जो अकारण होगी उसका लक्षण होगा वो कभी भी कम हो ही नहीं सकती। ये संसार में भी हम देखते हैं, संसार में जो आपके संबंधी, अब कोई संबंधी तो होता ही नहीं है संसार में, लेकिन जो भी नाते होते हैं, आप व्यवहार करते हैं सबसे, दोस्त मित्र भाई बहन स्त्री पति बाप बेटा, तो उसमें भी कुछ लोगों का सिद्धांत होता है लेने लेने का, कुछ लोगों का सिद्धांत होता है लेने देने का, यानी वो हर संबंध से मुझे क्या मिलेगा। किसी का होता है अरे भाई इसके लिए दो पैसा कर दो, मेरे लिए कर देगा, और किसी का होता है भाई दूसरे का लाभ हो। तो संसारी प्रेम में भी आप देखें, कुछ लोग हर समय complaint करते रहते हैं, अरे मैं बहुत hurt हो गया, मैं बहुत ऐसा हो गया, उसने मेरी भावनाओं का रक्षा नहीं किया, उसने मेरा सम्मान नहीं किया, उसने ऐसा नहीं किया, यानी उस संबंध में मुझे क्या मिला उसी पे ध्यान है, नहीं मिला बस प्रेम का विस्फोट हो गया। तो ये जो hurt feeling इत्यादि होती है, इसलिए क्योंकि लेने लेने का सिद्धांत है, ये लेने देने का, और जिसने इस सिद्धांत को मिटा दिया उसको फर्क ही नहीं पड़ता कि भाई कोई हमको hurt कर ही नहीं सकता, क्या उसमें कौन सी बड़ी बात, हम दूसरे के लाभ के लिए उससे संबंध कर रहे हैं, अपने लाभ के लिए नहीं। तो ऐसा ही ईश्वरीय क्षेत्र में भी है। अगर हमको आगे बढ़ते चले जाना है तो हमें ये सिद्धांत को अपनाना होगा। ये व्यापारी करता है लेना देना, मैं भगवान नाम लूंगा मुझे क्या मिलेगा, मान लो कि कुछ ना मिले, अरे तो मैं पागल हूं कि मैं नाम लेता चला जाऊं। लेकिन प्रेमी ऐसा ही पागल होता है, यानी प्रेमी कहता है कि हमें कुछ भी नहीं चाहिए, तो श्री कृष्ण कहते हैं ठीक है, फिर हम अपने अपने आप को तुम्हारे हाथ सौंप रहे, हम तुम्हारे दास बन जाएंगे।